फ्रेंड्स, तो अभी हम अपना वीडियो स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं IP University की online counselling process step by step. एक भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है, सारे डिटेल्स आपको करेक्टली फिल करनी है। ये फाइनल सबमिशन होगा, इसके अंदर आप अपना करेक्शन भी कर पाएंगे, अपने डॉक्यूमेंट्स को री अपलोड भी कर पाएंगे, अपने कैटेगरी रीजन वगैरह आप सब बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स की ऑनलाइन वेरिफिकेशन होगी तो डॉक्यूमेंट्स को एक्यूरेटली अपना अपलोड कर देना ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए। अब जल्दी से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं step by step process for registering on online counselling I P University. So friend, जल्दी से देखते हैं कैसे हमें online counselling के लिए रजिस्ट्रेशन करना होता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है आप लोगों के लिए। एक एक स्टेप को ध्यान से देखो, एज it is इसको आपको फॉलो करना है। काउंसलिंग पे आपको सबसे पहले क्लिक करना होगा। ये वेबसाइट है I P U dot admissions dot N I C dot in और इनका जहाँ पे मेन होम पेज है यहाँ पे आपको काउंसलिंग टू थाउजेंड ट्वेंटी one का ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे जाने के बाद आपको कुछ देखने को मिलेगा कि आ, सबसे पहले आपको क्या ध्यान रखना है कि जब आप online counselling के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको दो ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। ठीक है, दो ऑप्शन में आपको क्या देखने को मिलेंगे यहाँ पे, एक तो न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन है और एक यूजर आईडी, पासवर्ड और सिक्योरिटी पिन आपको यहाँ पे दिया गया है। न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन सिर्फ वही करेगा जो बीटेक वाला स्टूडेंट है और या फिर लॉ के लिए जिन्होंने अप्लाई करा था, जिन्होंने इनिशियल लेवल पे वन थाउजेंड रुपीज़ का एप्लीकेशन फॉर्म फिल नहीं करा था, उनके लिए ये होता है। बाकी जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पहले ही अपना online counselling के अंदर अप्लाई कर लिया था, उन बच्चों को यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं डालना है और सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आपको अपना लॉगिन आईडी, पासवर्ड डालना है जो आपने पहले क्रिएट करा था। उसके बाद आपको सारा प्रोसेस समझ में आ जाएगा। तो जल्दी से लॉगिन करते हैं और देखते हैं क्या करना होता है इसके अंदर। तो यूज़र आईडी हम पहले सबसे पहले हम डाल देंगे इसके अंदर अपनी। ठीक है, मैं अभी बस आपको करके दिखा रहा हूँ। आपको जितनी भी इंफॉर्मेशन डालनी है यहाँ पे आपको करेक्शन करने का भी मौका मिलेगा। तो जितनी भी इंफॉर्मेशन आपने पहले गलत डाली थी उसको आप रिव्यू करके दोबारा से री अपलोड कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स भी आप यहाँ पे अपना री अपलोड कर पाएंगे। और पहले मैंने लाइव के अंदर बताया था, बट आपको यहाँ पे अच्छे से देखने को मिल जाएगा रिकॉर्डेड के अंदर। तो जल्दी से हमने अब अपना लॉगिन कर लिया है। अब यहाँ पे लॉगिन करने के बाद जिसका भी आपने सी ई टी दिया था उसके सामने आपको यहाँ पे क्लिक here to proceed लिखा आएगा। फाइन, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है क्लिक here to proceed. और यहाँ पे जाने के बाद आपको यहाँ पे देखिएगा रजिस्ट्रेशन फॉर्म इनकम्प्लीट है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स इनकम्प्लीट है, ये सारी चीज़ें हम कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अभी यहाँ पे online counselling की बात हो रही है तो हमें online counselling की भी डिटेल्स दोबारा से फिल करने हुए एडिट करने का ऑप्शन आपके पास प्रॉपर दोबारा से दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, एप्लीकेशन डिटेल्स पे जाएंगे तो यहाँ पे आपकी एप्लीकेशन डिटेल्स मिल जाएंगी फिल करने के लिए। दोबारा से आप यहाँ पे एडिट कर पाएंगे। पहले आप इसको फिल कर चुके हैं अच्छी तरीके से, I know, but अगर आपने कोई मिस्टेक कर दी थी then you can re edit it again. तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, आ, सारी चीज़ें पहले से आ जाएंगी, नेशनलिटी वगैरह, रीजन आपको यहाँ पे फिल करना होगा आउटसाइड दिल्ली और इनसाइड दिल्ली का, जहाँ से भी आपने अपनी लास्ट क्लास ट्वेल्थ करी या फिर लास्ट ग्रेजुएशन करी है। अगर वो दिल्ली के अंदर का स्कूल था, कॉलेज था, तो आपके जो है रीजन दिल्ली का हो जाएगा। अगर वो आउटसाइड दिल्ली था तो आउटसाइड दिल्ली हो जाएगा।
फाइन। रिलीजन के अंदर आप अपना रिलीजन सेलेक्ट कर लेंगे। Category S C S T O B C जो भी आपने डाला था, नहीं डाल पाए थे, आपके पास सर्टिफिकेट नहीं था, तो आप अभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मैं अभी यहाँ पे जनरल कर दे रहा हूँ। और आर्मी पर्सनल में अगर आपके पास कोटा है तो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। सब कैटेगरी में आपको चूज़ करना है सिख माइनॉरिटी, मुस्लिम माइनॉरिटी, अगर कोई भी माइनॉरिटी आपके पास है तो यहाँ पे आप अप्लाई कर देंगे, नहीं तो आप not applicable पे क्लिक कर देंगे। Then इसके बाद आपको जाना होगा डिफेंस पर्सनल, नो, ये सारी चीज़ें नो है, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, आप चेकआउट कर लेना। अगर आप जम्मू कश्मीर माइग्रेंट है तो आप यहाँ पे येस कर देना। मैं अभी सिर्फ आपको नो बता रहा हूँ। विजिबिलिटी मार्क आप यहाँ पे डाल सकते हैं, कोई भी अपना मोल ऑन नोज, इस तरीके से कोई भी जो भी आपका विजिबल आइडेंटिटी मार्क है आप डाल सकते हैं। नेम ऑफ अकाउंट होल्डर मैं अभी यहाँ पे कुछ भी डाल रहा हूँ, X Y Z. Account number आपको वही डालना है जो आपका वैलिड होना चाहिए, जिसके अंदर आपको रिफंड दिया जाएगा। ध्यान रखना इस बात का, आपको इसके अंदर ही रिफंड दिया जाएगा, नहीं तो आपको जो आप जिसका भी अकाउंट डिटेल डालोगे उसके अंदर रिफंड चला जाएगा आपका। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप, येस पे क्लिक कर देंगे। फाइन। यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब आपके पास ऑप्शन आ जाएगा अपने कॉन्टैक्ट डिटेल्स की इंफॉर्मेशन डालने के लिए, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा आपको दिखा देता हूँ मैं। अगर आप अभी यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे आ गए, अगर आपसे लगता है कि कोई गलती हो गई थी पिछले वाले में, तो आप यहाँ से प्रीवियस में जाके उसको दोबारा से एडिट करके डाल सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद आपको क्या करना होगा, जो आपकी डिटेल्स है एड्रेस की वो आप यहाँ पे फिल कर देंगे और नीचे परमानेंट में सेम एज कॉरेस्पॉन्डेंस पे कर देंगे एंड सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आपको अपनी क्लास ट्वेल्थ की डिटेल्स डाल देनी है जो आपने ऑब्टेन करी थी, और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन अगर आपने कोई मिस्टेक कर दी थी तो आप उसके अंदर यहाँ पे एडिट भी कर सकते हैं। और अभी आपके पास अच्छा मौका है, बाद में वेरिफिकेशन होगी तो बहुत दिक्कत आपको हो सकती है। येस पे क्लिक कर देंगे। येस पे क्लिक करने के बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स के बारे में अब यहाँ से पूछा जा रहा है, तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे अपनी क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी है पी डी एफ फॉर्मेट के अंदर, और कैंसिल चेक आपको जेपेग फॉर्मेट के अंदर दस से सौ के बी के के बी के बीच में होना चाहिए, जो आपको यहाँ पे प्रिंट आउट लेना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अपना वो अपलोड कर देंगे और यहाँ पे आपको अपनी फाइल अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। प्रीव्यू एंड फाइनल सबमिट पे आप क्लिक करेंगे। सबमिट एंड प्रीव्यू पे अगर मैं जाता हूँ तो इस स्टूडेंट की सारी डिटेल्स यहाँ पे सबमिट हो जाएगी, जो कि मैं नहीं करना चाह रहा क्योंकि ये किसी का मैं डेमो वर्जन आपको दिखा रहा हूँ। इस तरीके से आपको सबमिट करना है एंड प्रीव्यू करना है, प्रीव्यू फॉर फाइनल सबमिट करना है। उसके बाद आ, आपको पेमेंट का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा। एक हज़ार रुपये की आपको यहाँ पे पेमेंट करनी होगी। तो आपको I hope इतना समझ में आ गया होगा। और कैंसिल चेक आप सभी को अपलोड करना ज़रूरी है, ध्यान रखना इस बात का। और जिस भी स्टूडेंट्स ने अपने कोटा के लिए अप्लाई करा है S C S T O B C के लिए, उनको भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपना अपलोड करने का ऑप्शन आ रहा होगा। उनको यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और बिल्कुल ध्यान देना है कि सारी चीज़ें ऑनलाइन वेरीफाई होगी, तो बहुत सोच समझ के अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करें ताकि आपको इन फ्यूचर कोई भी दिक्कत ना आए। सो फ्रेंड्स, I hope आप लोगों के सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे online counselling की रजिस्ट्रेशन को लेके। अगर कोई डाउट रह गया है, कोई भी क्वेरी है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, मैं उसके ऊपर अपना अगले डाउट सेशन के अंदर कंप्लीट रिजॉल्व रेजोल्यूशन आप लोगों के लिए लेके आऊँगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशन कॉन्टेंट के साथ। Thank you so much.